तो पिछले तीन दिनों में हम लोगों ने JEE Advance के पेपर में आये हुए कुछ सवाल बनाए, पाँच सवाल बनाए शाय को, कोई 2023 में आया था, कोई 2023 में आया था तो सिधा ओपेपर से हम सवाल लेकर काये थे, कैसा लगा आपको? बहुत मुश्किल होते हैं क्या, कोई ऐसी चीज, कोई ऐसी चीज इस्तेमाल करनी पड़ती है, क्या जो हमने नहीं पढ़ रखी होती है अपने 11 और 12 में बहुत सिंपल सिंपल जो चीजे आप पड़ते हैं, उसी से JEE Advance के भी सवाल बनते हैं तो सबसे पहले तो यह विलकुल इस परस्पेक्टिव के बदल देजे कि जही एडवांस का पेपर कटिन होता है, कुछ भी कटिन में होता है हमने अगर 11-12 में जो सीखा है अपनी किताब के अंदर में, वो ठीक प्रकार से सीख लिया है तो कुछ और की जरूरत एक्स्ट्रा नहीं है आपने लेक्तो स्टाटिक्स में वही देखा, एलेक्रमाइटिक वेफ्स में वही देखा तो आपको बेसिक चीजें मालूम होना चाहिए बहुत सारे फर्मूला का यूज किया हमने आइसा वैसा फर्मूला यह वाला ऐसा याद करना वैसा यह नहीं किया नहीं ज़रूरत ही नहीं तो उसी को आज और आगे बढ़ाते हैं और आज जो प्रश्ण हमने चुना है वह थर्म है दो प्रशन आगे के जो है इसमें वह इसी एक ही पैरेग्राफ से रिलेक्टेड है इसलिए दो प्रशन एक साथ हल होंगे जब इसको पढ़ेंगे तो सवाल है थर्मली इंसुलेटेट सिलिंडर थर्मली इंसुलेटेट इंडर इस सब्सक्राइब है इस एक सिलिंडर है एसा एक सिलिंडर है और बीच में पार्टिशन है इसा जो चितर बना हुआ है विए पूरा सिलिंडर कल अगर दो चीजे हो एक का टेंपरचर जादा एक का टेंपरचर काम और उनमें अगर कर तो प्रहती है इसा कि' होतर बॉड़ी में से इनर्टि और और या बॉड़ीक के अंदर जासकती है तो फिर जाती है अगर जा सकती है तो या जाती है तो तो खर जय रही होती है मतलब है कि वो हीट है और der distillaten का कि इस पार से उस पार इनर्जी का ट्रांसफर नहीं होगा तो thermally insulated cylinder है और thermally insulated partition है यह भी thermally insulated है और फूरा thermally insulated है नहीं होगा और इसके अंदर और इसके अंदर से बाहर वो heat का दान परदान नहीं होगा भले ही temperatures different होगा यह उसकारत है और उनीच आप एच और आप यह उसकारत है और उनीच side of the partition, there is one mole of an ideal gas with a specific heat at constant volume CV equal to 2R तो दोनो तरफ एक mole है न इस 1 mole इदर भी N है और इदर भी N है और इदर भी N है न इस 1 mole और वॉल्म दे रखा है और प्रेश्र दे रखा है यहां प्रेश्र पीवोड है, और वाललीम वीवोड है। ये इतना है, on each side of the part, इसके इधर भी और इसके इधर भी, there is one mole of an ideal gas, temperature T0 V, temperature, pressure निक दिया हुए, okay, T0 V, okay, T0 V, okay, T0 V0, okay, T0 and V0, right, T0, with specific heat at constant volume, C V बराबर 2R, T0 V0, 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 T0, T0 V0, T0, T0 V0, T0, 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 से पावर वार दी जाएगी, on the left side, the left side has an electric heater which is turned on at very low power, okay, which is turned on at very low power to transfer heat capital Q to the gas on the left side, so आप देखेगा यहां वे तोड़ी समस्या आने वाली है, मैं बाते जब करूंगा और गरबट-गरबट तो कुछ होगा जरूर, यह यहां से यह heater है, और यह heater चित्र में लिखा नहीं है, तो हम भी नीचे लिखते थे हैं, कि चित्र में लिखा है कि heater जो है low power प आइड नहीं लिखोंगा, thermal energy और उसका जो value है वो लिखा है, Q, capital Q यह यह heater को low power, low power क्यों? बढ़ा थोड़ा सा वोल्टेज दिया गया है, बढ़ा थोड़ा सा करेंट हीटर में बहाया गया है और वो थोड़ा थोड़ा बहुत स्लो रेट से इनर्जी ट्रांसफर कर रहे है, क्योंकि जो हमारी हमें equations है, जो हम equations PV बराबर जो कुछ लिखते हैं यह जब लिखते हैं, वो equilibrium conditions के लिए लिखते हैं, प्रोसेस भी हमारा होता है, तो वो ऐसा प्रोसेस के लिए उसारे equations बनाए जाते हैं, जिसमें कि एक time के ऊपर एक प्रेशर होना चाहिए पुरे गैस का, जिसकी भी बात कर र होता है, तो यह जो है कि हमारा प्रोसेस ऐसा है कि एक पी डिफाइन दो कर सके हम, एक temperature हम डिफाइन दो कर सके एक instant के लोग पर, अगर ऐसा हो जाए कि हमने heater जला दिया इसके पास वाली जो गैस है, वो तो गरम हो गई, और अभी यहाँ गरम नहीं होई है, तो क्या temperature लिख हो रहा है, तो हमें चाहिए ना एक T, तो इसलिए उसको slow variations करना, ताकि अगर difference भी है, तो infinitesimal difference है, यहाँ की gas का temperature जादा, यहाँ की gas का temperature कम अगर ऐसा है भी, तो वो बिलकुल infinitesimal type का बहुत छोटा सा difference है, जो हमारी equations को बहुत एफेक नहीं करे, ऐसे ही प्रोसेस को बोलते ह है, quasi static, quasi, यहाँ पूरा static तो नहीं है, कुछ तो है, कुछ तो है, गड़ बर, तो quasi static ऐसे process बोलते हैं, सारे equations उन्हीं के लिए होते हैं, सारे equations उन्हीं के लिए होते हैं, अब ने बहुत आ सुना होगा, किसी चीज़ को जब हम suddenly compress करते हैं, किसी gas को, तो बोलते हैं, वो sudden compression कर हैं, तो यह adiabatic process है, है, बिल्कुल है adiabatic, बाहर से, कोई heat नहीं जा रहे है, तर्म नहीं दे रहे हैं, मुख बात वही है, वो sudden करने का, कि हम time alarm नहीं करते हैं, कि बाहर से, और अंदर में heat का अधान को रहा हो, तो ठीक है, नहीं हुआ, तो adiabatic को उसको खेह सकते हैं, ल हाले है, वो equation से इस्तेमाल नहीं करते हैं, क्योंकि उसमे पी नाम की चीज आती है, एक भी नाम की चीज आती है, और एक टी नाम की चीज आती है, वाल्यूम में तो कोई बात नहीं है, जितना बटन है, उतना ही गैस का वाल्यूम है, उसमें कोई संदेर नहीं है, कोई एक है है बटने रशाल में है अब ने स्ट मकमई ठीया थो एक साथ कैसे पूरे का टेंपरफिज सफ्टीन उनिफॉर्म्दी तो नहीं बद़ाद में बदढ़ आ।क चीछ तो यह तो उन तो एकस्व करेंगे तो कू असाफिक पूरे का उनिफॉर्म्दी तो थेंचे बसाइन नह के इनने लिखा है कि which is turned on at very low power to transfer heat capital Q to the gas on the left side और हमने उसको कहा कि मैं तो heat नहीं लिखूंगा मैं उसको thermal energy लिखा हुएने q amount की thermal energy heater ने transfer की है असा क्यों ऐसा मैंने क्यों किया क्यों is energy sir heat is a sensation नहीं heat को तो joule मी नापते ना how many joule heat energy energy तो है actually it's an external work क्योंकि thermally insulated है तो यह work हुआ है basically system पे electric energy और है वो energy electric energy heat energy में फने फने नहीं तेंगी heat transfer तो system भी round is होने नहीं तेंगी panicking energy of the molecules are changing that's why the जो heater है जो heater है very low power पे आप उसको दे रहे हैं तो जब उसको आप on करेंगे तो वो heater हमारी gas से गरम था क्या होटर था क्या नहीं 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 न तो फिर वो तो heat transfer नहीं करेंगा उसके तो hotter or colder body होंगे तभी heat transfer करेंगे तो हम defend कर सकते हैं कि ठीक है उस heater का अपना temperature बढ़ा पहले तो उसी का बढ़ेगा उसके बाद वो बाकी को देगा तो वहां तो ठीक है लेकिन as such as such अगर आप heater का ही क्यों बढ़ा heater को किस ने heat दिया तो हम इसको एक बार side में करते हैं हमार पास में एक heater है और हमने इसके अदर में इसको power में जोड़ा जोड़ा होगे गरम हो गया इसका अगर बढ़ा गया Power Dissipation इसको किसीने heat दिया क्या? किसने heat दिया? Current किसने heat दिया? Current Current थोड़ई heat देती है Power Dissipation Heat देने वाले तो कोई वस्तू ही होती है na? Resistance Resistance इसकार इसमें रेस्सिस्टности था। आपके पास ये तृपो ये तो है 1 अपर इस हीटर मोग दे रहा है या तो ये तान देगा या तो ये तार देगा या तो ये देगा या उपन सुच लगाया है वो सुच देगा इन में से कोई भी चीज हीटर से अधिक टेमपरचर पर ठीक है नहीं ना तो इसको हीट कौन देगा को हीट अभी दी जा सकती है और ली जा सकती है जब कि आपके पास टेमपरचर डेफरेंट उस्थी को हीट कहते ही है उसके अलावा जो हीट नहीं है वह वर्क हो सकता है और को दूसरा फॉर्म अफिनर्जी हो सकता है वहीड नहीं हो सकता है हम जो कहते हैं शीट प्रडूस्ट इज आइ स्क्वाइर आर टे यह भी सेंटेंस हमारा बहुत शुद्ध नहीं है जो हम कहते हैं कि H is equal to I square capital R time की तो यह जो है मैं कहों कि हीट है और हीट प्रडूस्ट कोई हीट प्रडूस्ट कोई हीट प्रडूस्ट तो होती हीट तो खाले जब एक से दूसरे में जाता है तो यह सब बाते अभी के लिए जरूरी नहीं है अभी आप उसको हीट बोलो थर्मल इनर्जी इतनी इनर्जी टीक है तो टीक है इतनी इनर्जी इसने इसको दी है तो ठीक है लेकिन इसका अगर कि अब आ है तो फिर इससे इसा राश्पराइब, जैसे इस इसा राश्पराइब, जैसे इन हीट, जैसे छोना सा फिलकापिल का डिसकरष्णन यहां बर्फोनी क्या आवर्शक्ता है, अदर्वाइस हमें को दिकत निया, इसको इतना अलग से इनर्जी इधर से सप्लाय होई ह अब आगे पढ़ते हैं, as a result, the partition moves slowly, partition moves slowly, किदर, towards the right, reaching the right, reducing the right side volume 2, V0 by 2, partition move, partition move, and the right side volume, V0 by 2, so, partition move, and the right side volume, V0 by 2, so, left side volume, what happens, what happens, V0 by 2, right, 3V0 by 2, it is, this whole area, because the total volume of the same is, two times V0, A, half a half a half, this whole area, this is, this whole area, we और यह हमारी इनिशल सिच्वेशन थी, इतनी बात यहां बताई गई है, अभी सब information collect कर रहें, कभी ने सोचना के करना चाहे, करना एक ही काम है, क्या, पढ़ना है, सबाल को पढ़ना है, और कुछ नहीं करना है, सबाल को पढ़ना है, word by word पढ़ना है, देखना है क्या क्या प का बाते कही गई है, as a result the partition moves slowly towards the right, reaching the right reducing the right side volume to V0 by 2. Consequently the gas temperatures on the left and the right sides become T L and T R respectively यहां का जो temperature है वो temperature अब T L हो गया है और यहां का जो temperature है वो T R हो गया पहले दोनों temperature एक ही थे बरावर थे T note यहां वाले का भी और T note यहां वाले का भी अब partition के खेशकने के कारण से और इधर से heat जो supply होई है इसके द्वारा इसको उसके कारण से इधर का volume बढ़ गया है इतना इधर का volume घट करके हो गया इतना इधर का temperature बढ़ गया T note से बढ़ के T L हो गया और यहां T note से बढ़ करके T R हो गया ठीक है अब आयाद सवाल अभी तक थी इंफरमेशन अब से फ्री लगनिक है और अब अब आपके लिए पहला सवाल है इसके दो सवाल है कि इसका कुछ वैल्यू है कुछ वैल्यू है चार वैल्यू तब दिये और आको इसमें से एक सही हो एक ही सही होगा स्वे दो ख coração तो हम लोऔ इस में से हमें यह यह capital TR कितना हुआ यह कितना है यह पहला सवाल जो है कि यह कितना है कि जो भी सफवाल पढ़ लिया समझ्ज लिया अगला क्या है चरण odd planning करना है कैसे किया जाएगा क्हाट दिया हूँ है क्या प्राफ्त करना है यह शिचुएशन समझ गाता है कम यहां ऐसे ऐसे हुआ एकिंद अन्हीं अव्यासरौ में झायां शलादा एक सिदाध धा तो हम देखें का हैं इसको देखते हैं हम इस पार्ट को राइट पार्ट को तो राइट पार्ट में इंद से घृ घृ यहां हो रहे हैं यह पने अप squash के छाल भाओंदौ कि शुद्ध एडियाबिटि अै यन्य बॉस्य पूंप्रेस कर भें यह इसको एसे किस्का ना सुंतिर gi और ही पौपिशन को सब्धें सकता हैं यहां पर डार के लिछ kleinen इवे यहां से ट्रांसफर हो नहीं तोड़ strategy यहां पर वॉल्यूम और टेंपरिचर दोनों हमें पता हैं, यहां पर वॉल्यूम हमें पता है और टेंपरिचर मुझे पता करना है, तो एडियावेटिक प्रोसेस के लिए वॉल्यूम और टेंपरिचर में कुछ रिलेशन होता है, कुछ गामा उमाते हैं, ती भी गामा, ले किए पी और भी में भी कुछ रहे हैं आप अभी कुछ कह रहे थे P V Gama और V और T में भी कुछ रेलेशन होता है और P और T में भी होता होगा तो ती नियाद करने मुझेगे में लिएकिए वर हम याद रखेंगे केवल और वो क्या हम याद रखेंगे पर अगेमिटी प्रोसेश पी इंटु वी पावर गामा तो पी वन वी वन गामा इस इकल टू पी टू वी टू गामा पी वी गामा इस इकल टू कॉंस्टेंट यह मतलब रहा मारीं कर दो समय है उस पुरय प्रोसेश के दो ताइम के दर एक टाइम पर पी जीवन टी वन दूसरे ताइम पर वो पी टू वी टू टी हो गया है तो यह म्ट्यक्षन बने घा यह एद्टिंबेतिक के लिए साही है न too सभी प्रोसेस के लिए सही नहीं है और ये भी सही है क्या ये भी सही है क्या एडियमेटिक प्रोसेस के लिए ऐसा हो जकता है क्या तो ये सही हो सकता है क्या और ये भी सही हो सकता है क्या आइस थर्मल प्रोसेस के लिए अगर मेरा प्रोसेस ना इस थर्मल हो विवन वीटू बराबर हो सकता है शुरू में वीवन था बाद में वीटू था वीवन वीटू बराबर है कोई बात थी जो है वो लिखेंगे वीटू की जगे जो है वो लिखेंगे सही है क्या आइसो कुरिक प्रोसेस के लिए और इन तिलों से हट के कोई चौथा प्रोसेस हो तो वह हमेशा सही है अगर यह आईडियल गैस है तो यह हमेशा सही है तो यह चीज अब मुझे क्या चाह और मुझे पता है P में और G में रिलेशन, तो मुझे P नहीं चाहिए, क्या चाहिए? T चाहिए, तो P को हटाओ, जो P1 है, वो P1 हो जाएगा इतना बटा V1, हो जाएगा जाएगा और जो P2 है, वो जाएगा इतना बटा V2, हो जाएगा? तो रख देते हैं, P1 की जगे रख देते हैं, हम NRT1 by V1, और V1 तो ठीक ही है, V1 पे पावर गामा, P2 की जगे हम क्या लिखेंगे, NRT2 by V2 लिखेंगे हम, और उसके बाद V2 पे पावर गामा, ऐसा ही लिखेंगे ला, तो हमने एक फर्मला याद रखेंगे, तो हमने एक फर्मला याद रखेंगे, तो हमेशा ही होना है, तो आपको जो नहीं चाहिए, उसको आपको यहाँ पे आपको प्रेशर नहीं चाहिए था, प्रेशर अड़ा दे यहाँ तो नहीं प्रेशर वहाँ पुट कर दो, सब्सक्राइब करेंगे, तो हो सकता है कि यहाँ वाली गैस का प्रेशर तो तो तुरन बढ़ जाएगा, जैसे यहाँ इदर गया, फिर उतना ही प्रेशर आने में टाइम लग सकता है, क्योंकितर डिफूजन से याएगा ना, प्रेशर क्यों आता है ग्यास का प्रेशर क्यों होता है यह रिक्वीड में मिले यह इसकी दिवार पो ऐसा-एसा धकलत दे रहा है और रिक्वीड आते पानी है तो क्यों प्रेशर का के से क्या संबंध है जो मॉलेकल्स हैं कंटेबर के नदर जो गैस है मानलो तो गैस के जो मॉलेकल्स हैं वो ज्यादा टक्कर कर रहे और पर सेकंड कितने टक्कर हो रहे हैं और कितनी जोग जोग से हो रहे हैं किस स्पीड से मॉलेकल्स जाके टक्रा रहे हैं और पर सेकंड कितने मॉलेकल्स जाके उसी से forces निखलेंगे ना, एक पर से कितना momentum चेंज दर हो रहा है। उसी से निकलेंगे। तो जो density है कितनी molecules है per unit volume में वह भी decide करते हैं कि pressure कितना होने माला है। ज्यादा dense है तो बहुते molecules ज्यादा के हीड करेंगे उतने time मेंकें कम density तो कम करेंगे। तो अगर यहां का लेकिन यहां के density है काम अब वो जो यहां के molecule वहां पहुचने वाले हैं वहां के यहां पहुचने वाले हैं उन सब का एक लंबा चोड़ा कारिकरम चलेगा पूरे को उनिफॉन बनाने के लिए अब अगर बत्ती जब जलाते हो एक कोने में तो उसकी सुगंध पूरे कमने में फैलने में वर्थ लगता है ना और जब तक वो हो तब तक ता पिस्टन को और बढ़ा दोगे तो पूरे प्रोसेस के समय में किसी एक इंस्टेंट पे आप इसका एक प्रेशन बोल पाओगे क्या नहीं ना और वही अलग तेमपरचर का है तेमपरचर भी यहां का अलग हो स सब्सक्राइब हो तो कॉंजा वाला भी खोगे कॉन स सा व पी लिखोगे कॉन सा वाला पी जखोगे कॉन ले पॉन तरनलो लिख दोगे प्रसेज टेमपरचर ता लिखी नहीं पाएंगे तो इसी लिए उसको कहा गया कि Adiabatic तो है है at the same time the partition is moving slowly ताकि आप हमेशा आपको एक temperature मिले पूरे का एक temperature मिले जो चेंजेज हों बहुत इन्फानेटे से मल हो इसके कारण से ओके तो हमारा पास यह सूत्र आगया अब सूत्र आगया तो उपर वाल को मिला था हो गया था पांच सेकंड तुरे हो जाए अब इसकी जरूरत है यह अपने को करेंगे और वहां पर यह सब करेंगे तो उसमें तो फिर आपको यह मार शीट में काम करना है लेकिन अगर वैसे प्रिजिकल वाला होता तो कोई बात ने थी उसको भी हम अलग पन्ने रफ उपर और वो यू जी अचलिक करके और उसके उपर यह सब धंदे करते रहें आजए ते वन का मतलब क्या हो गया और प्रिवं ग्तलिक क्या हो गया अगर उपर क्या लगा ciąगि दूंझ टब अनुख सब दूट का मतलब क्या हो गया और वी ठूंट रिवीची अगरा यही टी आर चाहिए, यही टी आर चाहिए, तो इधर का उधर को कर सकते हैं, ती आर बाइ टी नॉट, क्या बराबर क्या है, तो रेत रिकाबर दावा, ऐसा लिखूं क्या, यहां भी, ऐसा लिखूं क्या, यहां आगया है, ती आर के साथ जो गुणा था, जो मुटिप्लिकेशन था, वो बीचे आ गया है, तो यह हो गया, अब क्या करो, अब क्या करो, पहला तो इसको कैंजल करते हैं, उसके बाद सब्सक्राइब करेंगे, तो यह हो गया 2 तो गामा माइनस बन, अब क्या चाहिए अपने को, गामा इसका कम हो गया ना, मैं मिटार आगा, आपके रफ में लिखा ही रहेगा, तो कि आप कलम से करो तो मिटे ना देगा, हम चौक से कर देंगे, तो मिणा दे रहेगा, और गामा चाहिए, C भी बरावर तु आगा, गामा कैसे मिलेगा, गामा का मतलब ए C पी बाइस निए, तो और C पी कितना हो जाएगा, अब C पी कितना हो जाएगा, अब C पी कितना हो जाएगा, C पी बाइस निए, 3R, 3R, C पी माइनस C वी is equal to R, तो इसलिए C पी चाहिए, तो C पी में R को जोड देजे, तो 3R हो गया, और गामा के लिए आप C पी में C पी से भाग लगाएंगे, तो क्या बनेगा, 3R by 2R, 3R by 2R, तो गामा हो गया, 3 by 2, तो हमारा जो ये था, 2 to the power, कितना, 3 by 2 minus 1, कितना, 1 by 2, 2 पे power 1 by 2, उसी को तो root 2 केते, 2 पे power half, उसी को तो root 2 केते, ये हो गया साफ, हमारा उस पर मिल गया हमाएं, TR by T no, it is root 2, और आपके option में कहीं पर have, yes, तो उसको आपको भर देना है, यहां ये वाला option जाएंगे, right, टिका ना, मुश्किल था ना, सवाल, आये जई एडवांस का सवाल है, जई एडवांस का सवाल है, जई एडवांस का सवाल है, तो हमने कैसे कैसे सोचा, हमें क्या चाहिए, TR चाहिए, हमें यहां का वॉल्म पता है, पिर ये जो है सिस्टम, ये पहले ऐसे था, ये भी पता है, नमबर ओफ मोल्स बदले नहीं है, ये भी पता है, और यहां का ये दोनों कुछ पता है, तो इसलिए T और भी वाला रिलेक्शन अगर हम यूज करेंगी, तो यहां से मुझे त्याज मिलेगा, ये योजना पहले चले, ये योजना पहले चले, ये उस योजना को हमने पिर काल्यान बेच कर दिया, ठीके? अब अगले सवाल में क्या पुछा जा रहे? यहाने कापिटल क्यू निकालना है अब अपने को क्यापिटल क्यू बाइ आर्टी नोट तो ही पता ही अपना दिया ही हुआ है क्यापिटल क्यू चाहिए यहां कि अज़ियत तो सकता है कि तो आप इधर में कुछ सुचने कि ख्याल आसकता है कि इधर से तो कर यहां से कुछ बदलगया है एंशियम महरा कर दो पता है आउनला मुरता है, यह सरा हुआ है, पैसे क्यूम एक खेड़ को मिला हैॉ अर इधनला प्षटन अईयसा मूफ किया है, तो कुछ वर्क हुया है प्रोसेस के दोरान तो कितना वर्क हुआ पता ने तो या तो हम फिस्ट लॉप थर्मडानमिक से शायद काम वेना बनता इनर्जी जो दीव चाती है वो फिस्ट लॉप थर्मडानमिक से रिलेटेर होती है अगर आपने क्या कुछ होता है तूतरा जितना आप इनर्जी प्रवाइड करोगे हीट के रूप में जितना आप इनर्जी प्रवाइड करोगे हीट के रूप में जितना आप इनर्जी प्रवाइड करोगे हीट के रूप में जितना आप इनर्जी प्रवाइड करोगे हीट के रूप में जितना आप इनर्जी अब जितने यूल का work करोगे किसी system पर so system के नरजी मैं और में कह रहा हूँ कि जितना हम दो system पर जब हम work करेंगे तो system की नरजी बड़ेगी और अगर system पर जो हम work कर रहे तो अगर मैं कहूं, कि this is work done, on the system. तो मैं क्या लिखूंगा? और यू is a change in energy, increase in energy. तो जितना heat दिया, उतना system के energy, जितना work हम ने किया system पे उतना energy, तो total कितनी energy बढ़ी? तो तोल तोल कितनी energy बढ़ी? ठीक है? और अगर मैं कहूं दिने? W मैं उसको बोलूँगा, work done by the system. बाइ दगे, बाइ दे सिस्टेम अगर मैं ऐसा बोलूं, इसको बोलिये, ये डब्लू कहलाएगा तो जिटना डब्लू है, शिस्टेम के नदे, उतनी कम होता है और जिटना क्यू है, शिस्टेम के नदे, उतनी बढ़़ दिया कुल मिलाकर कितनी बढ़ ही? Q- आपको याद हो बिकैने के जरूरत यहाद रखने की जरूरत नहीं है, फस लोग ऑ फर्मुले को तो याद ही बन रखो, 20-25 यहाद रखने है तो हराओ इसको जरूरत ही नहीं है, नहीं इसकी जरूरत है, जरूरत है किस की जरूरत है? अगर उस पर वर्क कर दिया तो गी इनर्जी गटाई और सिस्टम ने अगर हीट दिया है तो इनर्जी गटाई आपको दिखना है टोटल इनर्जी गटाई करता है कि उसको कह रहे हो क्या से गृतना हीट दिया उसको क्यूं प्रण के खह रहे हो गा'll का जो फार्मला बनता है हमारा बेसिक आँछ लोग इसको यह लिखते है समय में ऐसा कट भी मांग देते हैं कभी कभी अपर को के वोगे ऑफ होड़ा व तो छोड़ों कट मालों चैनल मत माल वंट जो है किसी फोर्स के कारणसे होता है वर्क जो है किसी फोर्स का तक फोर्स कुई निकर लगाता है तो जो लगाता है मुँष्को कृडिड़ देते तुमने वर्क किया तो ने वर्क का देफिनिशन फोर्स से है ए दॉट दॉट दिया तो आप fours को देखो के जिस पोर्स की आप बात करना चाहते हो करो और फिर डिस्प्लेस्मेंट पॉइंट ऑफ अप्लिकेशन जो है उस पॉर्स का वो कितना डिस्प्लेस हो रहा है उसको देखो के और ये तो वर्क दन बाइदा फोर्स एक्ट्रली लेकिन फोर्स तो कोई लगाने वाला तो होता ही अगल तो उसको हम क्रेडिट देते हैं मैं ने जो फॉर्स ला रहा हूँ यह नीचे से उपर ले जा रहा हूँ तो जो म्सक्राइब बाइदा और आर्थ जो जो म्सक्राइब के अब होता है कि तो जब हम होता है की वी तो आफ दो द हैव अन् वर्क ऑन दी गास इनब तो हम अपने वो क्रेडिट देन मैंने जो फोर्स लगाया है गैस पे वो फोर्स वर्क कर रहा है लेकिन वोगर मैंने लगाया तो हम कते हैं I have done the work इसी तरीके से गैस पुश कर रही है इस तो गैस पुश कर रही है और पिस्तिन मूफ कर रहा है तो बही वर्क हो रहा है, किसके दोहरा है? ग्यास के फोर्स के, ग्यास के फोर्स लगा रहा है पिस्टों पे और वो पिस्टों डिस्प्लेस हो रहा है, वो वर्क हो रहा है उस फोर्स के कारण से लेकिन हम कहेंगे, गैस ने वर्क किया, वर्क राइद बाइद गैस का यह मतलाग है, तो इसलिए कोई केमस्ट्री फिजिक्स में कोई अलग नहीं है, बिल्गूल अलग नहीं है, भाई इतने हैं कि वह इसमें बात करना चाहते हैं कि वह आइस सिस्टम ने कितने व्रक प्रेश्ट को और फॉर्ट कि में क्रिंग करने दावचे दोने वर किया विए सब्सक्राइब तो आप गैस के कारेंट से अगर वर्क निकालना चाहा रहे हैं तो पहले तो आप देखे गैस ने किस दिशा क 강! अगर हमारे पास मेंhew एक है है करा हमारे पास है को अगर हमारे पास यह है और इसमें लृ मैं फ्र्म यहनिक इस तरहिए पेडिकरEE यहां पर गश है और हमने इसे को डदगा इतिए और तो इंड हौए का तो गास के द्वारा जो काम किया गया है व्यूरि में बखेंगे इतने माइन इतने जूल ने काम किया तो W पॉजिटिव भी हो सकता है, W निगेटिव भी हो सकता है, ये वाला फॉर्मुला लेकर चलो तो भी, और ये वाला लेकर चलो तो भी. बेसिक रूल या दुरिखने शुरू में जो भी पढ़ा था, क्लास ग्यारह में, वर्क दन भाई है, फोर्स इस एफ डॉट दियार, एक ही दिशा में है तो पॉजिटिव, अपॉजिटिव, अपॉजिटिव, एंगल पर है तो पॉजिटिव देख लो, रहेकर एक आपक से जोगा है, मेरे कारण बंपो पॉजिटिव कीा, अपॉजिटिव सब्सक्राइब करने के पहले जैसे हम कहते है नुटन लोग अपलाय करने के पहले सिस्टम टाय कर लो उसके बाद नुटन लोग करने के पहले कि मैं किसके कारण से वर्क लिखना चाहरा हूं किस्टन के कारण से लिखना चाहरा हूं तो उसके लिए अच्छा सा सूत्र यह है कलकूलेशन रगार करने कि नुटन बता जया तो यह ओर इस के करने के पहले तो इसके करने के के माँ यह लेकिछल हूं Sir, when we cool the piston in the outer direction, then the gas will, temperature of the gas will decrease. I don't know, I don't know, if the walls of this piston are not adiabatic, they are not thermally insulating. So, if the temperature will increase or increase, then the temperature difference will be transferred to the surrounding. Then, possibly, it may be that the temperature will not change. If you pull it, the volume will increase. But suppose it is insulating, then work done by, on the system, what I am doing, I am taking this piston this way. Yes, yes. Right? Yes. So, the gas is here. Now, I am calculating work done by the gas. That will be positive. That will be positive. You have answered your question. Same way. And, mehra, hum jo kaam kar rahe hai, wo negative? No, hum jo kaam kar rahe hai, hum is piston ko khich rahe na. To hum in dari force laga rahe hai na, isko khichne ke liye. That should be also positive. Yes. Don't be positive. Yes. But piston jo kaam kar rahe hai, iske gas ke upa. work done on the piston, on the gas, by the piston. Gas ke kar rahe, work done on the gas. Gas purge over, by the piston, iske kar rahe hai. Ye piston gas ko kithar push kar rahe hai. Iske kar rahe hai. Because, the gas molecules are hitting it this way. It is a third row. This piston is applying force on the gas in this way. And, the point of application is moving this way. So, the work is negative. To make is piston pe kithar na kaam kiya. Yes, it was positive. But, most of the time, that is not relevant in the question. You are looking at the gas. You are considering the gas. Aap to gas ka pressure nikaal na hai. Gas ka volume nikaal na hai. Gas ka temperature nikaal na hai. Gas pe kaam kar nahi na. Toh may piston par kya kya, kya nahi kya. Wo mere piston ka apas ka maamla hai. Chhodo usko. Positive hai, negative hai, kuch bhi hai. Kar nah kiya uska. If you want to study the gas, behavior of the gas, expansion of the gas, contraction of the gas. Right? Heating of the gas. Toh gas ko dekho na. Toh yato gas ne kitna kaam kiya piston pe usko dekho. Yato piston ne kitna kaam kiya gas par usko dekho. They are positive and negative. Right? I am interested in the changes occurring in the gas. Volume ka change, temperature ka change, pressure ka change, internal energy ka change. I am interested in entropy me change. I am interested in the changes in the gas. Toh yato aap socho ki gas par maine kisi ne kitna kaam kiya. Gas par kitna work hua. Thik hai? Use that. Or gas ne kitna kaam kiya. Use that. Toh ek positive hooga, ek negative hooga. But remember, yeh duno meh yaa ek jagah plus hai, dusra jagah minus hai. Thir bravar, or wahi eki eki desai jane wala hai. Eki desai jane wala hai. Eki desai jane wala hai. All right? So yeh work ka yeh maamla hai sada. Toh isko hum abu puri ko erase karte hai paath. Or dekhte hum kaha tha in solving the problem. So what we need is, what we need is, agar hum yeh lagate hai apna first law lagane ka koshish karte hai, Toh hume chahiye ga agar ispe meh kaam karo. Ispe meh kaam karo. To yeh q heat idhar se mila hai, that has increased the energy. Internal energy use ka increase hua hai. Or yeh piston idhar gaya hai. Toh gas idhar ke taraf forks kar raha tha na. Or udhari piston bhi gaya hai. Toh work done by the gas is forks. Toh utna energy gahta hai. Final energy shayad hum yeh TL maalum hota, toh shayad hum nikaal lete hai final energy. TL bhi pata nahi hai. Okay? Pressure pata hoota hai mujhe, toh final energy hum nikaal lete hai. Final energy hum nikaal lete hai, wo pressure bhi pata nahi hai. Toh final energy agar mujhe pata hoja hai. Yaha final internal energy mujhe pata hoja hai. Or initial internal energy mujhe pata hai. Toh hai, abhi toh pata hai. Toh mujhe pata chile hai ki energy kitna, bada hai hai. Bada hai hai, ghat hai hai kiya hua hai. Lekan usmen bhi doh factor a gaya. Ek toh ye q hai. Dusra piston chala hai toh work done hai. That work done I cannot calculate. Kyuni calculate kar sakta hoon? Pressure pata nahi hai. Pressure pata nahi hai. Pressure is changing continuously. Yahaan ka pressure toh mein nikaal junga. PV badaabar jnartti se nikaal junga pressure. I know that. But yahaan ka pressure toh. No, because steel even hini pata hai. Huh? Toh ye plan joh hai, wo successful nahi ho raha hai. Toh kuchh orr kusara plan kerne ka hai. Ye problem kar raha hai. Ye joh work done wala hai na. Yahaan ka joh amin nahi pata hai. P nahi malum hai. Toh ye work done nahi pata hai. May kya PDV ko integrate karu. Mujhe pata nahi hai. Ye problem kar raha hai. Agar pata hootar toh hum kuch kar lhe jate. Ab kis ko bypass karne ka hai. Behold simple sa tariqa tha. Is poor ecosystem consider. Is poor gas ke chintah karo. Hmm? By the way, Yahaan ka pressure, Yahaan ka pressure nikaal sakti hai. Yahaan ka pressure nikaal sakti hai. Yes. Yes. In terms of T motor. Haan because we have, we have already obtained this TR. Pressure nikaal sakti hai. Pressure nikaal sakti hai. This TR is known to us now. This TR is karunut of 2 into T motor. Ye hamay pata hai. Ye hamay TR. Ye pata hai. Yes sir. One mole hai pata hai. Volume ituna hai pata hai. Can we calculate? Yes sir. The pressure. The pressure. Kar sakta hai na? Yes sir. To us ko jaraan dhekho. Plan kya hai ki idhaar ka pressure muha hai agar pata chal jaye. To idhaar ka pressure pata chal sakta hai ki? Yes sir. Kya? Kya? Kigul. Malo idhaar ka pressure muha pata chal gya. Ki ye bhaiya ye ituna hai. Ye ituna hai. Piya. Same. Same. Same hooga. Same hooga. Because it is slowly going. Acceleration of the piston is zero. Even if it is heavy. Acceleration of the piston is zero. Newton's was lagali je. F. F equal to ma. The rule. Purchase scale distribution ko rakhna hai. F equal to ma ko. Huh? To chunke acceleration zero hai to net force zero. To pistol to bhai hai. Area to bhai hai. Jo is side se pressure. Why is side. Why is side se pressure. Tabi to force berabar hooga na. Magnitude me. And tabi to slowly slowly move karega. Without any acceleration. So ya haan jo pressure hooga. Wohi pressure yaan pe bhi ho jayega. To I will now know the pressure. Hmm. And woh pressure pata chal gaya. Volume hai. To I will know the temperature. Or sab kuch pata chal gaya. To I can calculate the internal energy. Ideal gas. Agar mujhko yahaan ka internal energy pata chal gaya. Is pure ka. Iska to hai nahi. Iska to pata hiya sab kuch. Is pure ka internal energy. Mujhe pata kari me. Final. Or is pure ka initial. Mujhe pata hai. Ab joo is pure system ko energy miliye. Khali a qi toh miliye. Q. Change in. So that will be our plan. Us plan ke upar hum aange badaenge. To I am kya kane pahle kya nika liyaan pe. Pressure nika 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 nika. Pee b is equal to T. Pressure mujhe nika nika nai hai hai. V no by T. Right. Ye pressure to mujhe nika nai hai hai abhi. Or iska volume hai kitna? V no by 2. V no by 2. Yek hi mole hai. One mole hai. R. Or T. Mujhe pata hiya. Gas constant hath to r the R. Temperature mujhe pata hiya. Yhe tiya mujhe pata hiya. Wuhye pata hiya. V no by 2. He may be pata hiya. We need to know the point of it. Ligya nika nika nika. And we need to know the point of it. Wuhye pata hiya. Huye pata hiya. Gas constant hath gare. Tr. Temperature himself. Mujhe pata hiya. Tr. इसका प्रेशर पता चल गया रहा तेम्परिटर में पता चल सकता है कि आपके तो पता है नहीं इसका नहीं इसका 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 पता है प्रेशर का पता है मुझे प्रेशर का निकाला वही इसका बहुत है जो राइट साइड का है वही लेफ डी तो हमें प्रेशर का पता चल गया प्रेशर है तो मुझे क्या पताशल गया फिर से मैं अब इसके लिए लगा दूंगा पीवी कोल टेनर्टी तो कर सकता हूं ना तो यह भी निकल जाएगा अब आया इनर्जी लिखना इनर्जी कैसे लिखा लिखा लिख आप के पास एक ग्यास है उसका कुछ सीवीर उसके नमबर ओफ मोल्स हैं तो इनर्जी हम लोग क्या लिखते हैं तो फिर सिधाई एक्वेशन बन गया है और हमें क्या बताया गया है सीवी कितना है देखा लिखे नर्जी हमें के पड़ना है तो चल्सी कितना है कि अल्जी का ग्यास है थिखे लिखे लिखे नर्जी कितना है तो बन्समय कितना दीखे जबुछ टान्जीए लिखे सब्सm करना है उसमें है कि DQ is equal to N C P DT, when pressure is constant and this is heat supply, not the change in internal energy, I am asking what is the change in internal energy, what is the change in internal energy, not DQ, not the heat supply, but definition of specific heat capacity, if the pressure is constant, then the heat given to change the temperature by DT will be N C P DT, if volume is constant, the heat given to increase the temperature by DT will be N C V DT, right, DQ is equal to N C V DT, if volume is constant, but all this is for heat, I am looking at the internal energy, heat is very different, but heat is very different from the internal energy which is there, so internal energy, if you look at the internal energy, then this works, any kind of process, any kind of process, C P we are not calculating DQ, we cannot, okay, so how do you calculate DQ, DQ calculate, I mean calculate, I mean total final internal energy, total initial energy, Q So, I am interested in internal energy, not in the heat transfer, so these equations, these equations are for DQ, for heat given to the system, नो इसको ढुद रहा है ए मुझे क्या चाहिए तेमपचर बढ़ है तेंपर्चर बढ़ गयाँ, इंटनरोर्ट बढ़ गयाँ, तो मैं उसको ढुद रहा है, तो इसके लिए हमने ये DT DT छोटा के लिए लिखा है, बुरे में जब कर देंगे, तो U will be NCV T, T पराबर एपसलूट टेपटर जीरो पे मेंने इनर्जी को जीरो बल गा तो इसक लोगे मैं इनेशल इनर्जी जब लिखूँगा तो ऊपर वाला प्रेशर युज़ करूंगा कि निचे भाल प्रेशर निचे बाई कर ला है गज़ी प्रेशर दोनु साइट का चेंग होगा क्यूंकि कि पिस्टन जलोली स्लोली मुख कर ला है all the time, all the time in the entire process. जलोली मुख करने का मतलब है कि टरीज स्लोली नो ऐसेलाशन देश्म So, force from this side, all the time is equal to force from this side. So, pressure this side is all the time, same as pressure this side. So, final में भी, initial में भी. का ऊच्छार एक जी से माव विख आप है Нुथा. इस जा जान्जी घवें वा ऐड र शिट Article एम यफ़्हपक्व, let's do it. cv s54 तो मेरे कोई NRT एक साथ मिल गया है और उसको मैं PV लिखी जाकता हूँ तो now let us write initial energy and final energy ये यादर रहता है उपर लिखने जाता हूँ लिखी लेते है, energy is given by 2 times PV ये मेरा formula है ये formula है, मैं इस्तिमाल करने साथ हूँ इस formula का और ये formula इसी सवाल के लिए दूसर सवाल के लिए नहीं है okay, so now let us use this formula which we have derived for this question to write initial internal energy of the entire gas pure gas pure gas इसका प्रसर कितना होगा अभी बोलो को PV, PV कितना होगा, हाँ या PV कितना होगा NRT NRT RT No होगा नगा यहाँ पर कितना होगा Nt यहाँ कितना होगा and 2 times PV is the energy, so this is 2 times RT0, so this is 2 times RT0, this will become the energy, how much will it become, how much will it become, will it become, will it become like this, okay, and now let's go here, the final internal energy of the entire gas, so first let's go here, P knows how to use it, P knows how to use it, this was the known quantity, times 3V0, yes sir, so P or 3 times V0, known quantity, yes sir, and that pressure is the same pressure, that is known quantity, so that is known quantity, here come here, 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 plus 2 times, same pressure, same pressure, or into V0 by T, so 2V0, and R, okay, same PR, and into what? V0, okay, or yeh jo UF heh, if I call it Ui, and this is UF, then UF minus Ui will be what? U, Q, so Q ka expression mil gaya, q by capital R T not, capital Q aap se, puchha jara hai, baki kram to aap hilo complete karo ge na, option koon sa thik hai ho ta, kna idea, such plans suchney mein, aap ka skill hai, KITA na apch Ti tarikai se apne saare eqeious history ko, concepts ko achi tarikai hat, तो आप प्लान अच्छी तरह से सोच सकते हैं. तो प्लान थोड़े सोचने में थोड़े सकेल है. But there is nothing which you do not know or which is very special, कुछ अलग साथ चीज हमको मालूम होना चाहिए था, तभी हम चे बनता, ऐसे कुछ भी नहीं है. कोई ट्रिक, कोई टेकनिक, कुछ नहीं. और आप सोचते हैं अगर, कि अगर हमको ट्रिक टेकनिक मालूम होना चाहिए तो हम जल्दी कर लेंगे, तो आप करोगे जल्दी, sure. But गल्तियां भी उतनी करोगे. So at the end, the output will be more, if you start from very basic concepts, very basic concepts. उस chapter का बहुत basic concepts, energy क्या होती है, वर्तन क्या होता है, heat क्या है, वहां से आप शुरू करोगे, you understand it. इनर्जी में, कब बढ़ेगा energy, कब बढ़ेगा, कैसे हम calculate करते है, adiabratic process है, तो फिर क्या होता है उसके अनर में, isothermal process है, तो क्या होता है, यह सब basic सगर अपने को पता है, और आप उसके साथ थुदा time बिता चुके है, जो किताबों में रखते है new miracles, वह आप जब हल करते हैं, तो आप उसके साथ time spent करोगे, जान जाओगे न तो सभालों में जब हम निमेरिकल्स बनाते हैं, प्रैक्टिस करते हैं जब अपने घर में, अपने टेक्स्ट बुक के आखरी में जो लिखे रहते हैं, या कोई भी अच्छा सवाल आपको मिलता है, उसको आप बनाते हो, तो यू जस्ट गेट मोर और फैमिलियर विद इत्रा पता तो हो गया, लेकिन उसको अशीतोर से समझना, उसके लिए थोड़ा दोस्ती करना पड़ेगा न उससे, परचे करके थोड़ा बात कर लिया है, तो पांच मिनिट तो कुछ-कुछ बात पता चली है, लेकिन उसके भीधर की बातें जो है, बहुत रहस्य महीं नहीं है, उसको समझने के लिए कुछ जाना मदन दिमाग खपाने का ज़रूरत नहीं है, उसके साथ बैठ हो, उसके साथ चाय पाने करो, उसके साथ खेलो, करो, काम करो, उसके साथ में टाइम बिताओ उसके साथ, अब जितना निमेरिकल के साथ में टाइम बिताएंगे, उसके साथ उसके साथ familiar हो जाएगे, एक बार familiar होगे, तो आप दूर से भी देख के पहचान जाओगे, कि हाँ आँ मेरा दोस्ता रहे, दूर से कोई दूसरा कपड़ा बड़ा वे पिनहा करके, वो इसको ऐसा करके भी भी भेजएगा आपके पास में, तो भी आप पहचान जो मेरा दोस् और नहीं, तूसरा एक दिन तो जिस दिल पहला पंजेव आते हो दिन, तो बड़ा अच्छा कुर्दा को जाओप पहना ता जाट, और आज जो आ रहा है, बड़ा जुल खुल जाड़ करके आ रहा है, तो आप पहचानोंगे भी नहीं उसको, तो आप उसके साथ ताइम उस और ये श्लाइट आप लगा सकते है दूसरी थाटोसरी इन रेडियोक्तिविती के प्रसेस से शुरू हो हरा है साथ नों, ये रेडियोक्तिविति के प्रसेस से शुरू हो रहा है साथ प्रश्न है इसके सारी अभी दूसरा दोस्त है वो वला नी लेगिन है दोस्त अपना ही दोस्त है इन रेडियो अक्टिव डिके प्रासस्स दे अक्टिविटी इस डिफाइंड अ A is equal to minus D and E देखो J.E. के question sitter जो होते है न वो अपने students जो students appear होते हैं J.E. के अंदर में उनके साथ बहुत friendly होते हैं वो आपको सवाल में बता रहे हैं कि activity कहते हैं आपको कहे को ज्यादा रखने का जरूरत है J.E. के question sitter जो है वो आपको मुश्किल सवाल नहीं देते हैं और कुछ अगर concept होता है न तो खुदी सवाल के अंदर ही बता देते हैं जैसे इसमें हो रहा है इने radio active decay process the activity is defined as A equal to minus D and D Generally आप यह उमीद मत करना बाकी के question sitter से वो आज जही के question sitter से आप यह उमीद कर सकते हो वो तो कहेंगे किताम में नहीं लिखा था गया किसको कहते है आपको याद रसना चेहे था कि activity किसको कहते है All right So activity is defined by this Where ऐसा नही कि खाली बता दिया Where पुरा condition बता रहे This N This N which is a function of T is the number of radio active nuclei at time T at time T Now two radio active sources S1 and S2 have same activity at time T equal to 0 at a later time the activities of S1 and S2 are the same activity at time T equal to 0 R A1 and A2 respectively बाद में इसका activity A1 हो गया उसका activity A2 हो गया When S1 and S2 have just completed their third and seventh half life respectively So So यह जो है यह after T equal to 3 times T half इसका वाला जो T half है उस समय में इसकी कुछ activity है लेकिन इसकी लिए जब कह रहे है तो इस time पर नहीं बोल रहे है यह जो इसका T half था अपना life half life time 7 यह इसका time अलग है When this has completed 3 half lives उस समय का activity जब इसने complete किया 7 half life उस समय का activity इसको बोल रहे है A1 और इसको बोल रहे है A2 फिर से पढ़िये At a later time the activities of S1 and S2 are A1 and A2 respectively when S1 and S2 have completed their 3rd and 7th half life respectively the ratio of A1 by A2 is अब आपते पुछा जारा है what is A1 by A2 Sir, at a later time it means T1 and T2 are not same They are not At some instant of time they are being both the sources अपते एक ने अपने 3 half life पतम की और एक ने 7th जो भी A later time लेकाने इसी एक time T1 and T2 are same but T1 and T2 are same but T1 and T1 are not They may be same करते है इसे लिखने को हर्स तो नहीं है अगर उनके वो एक ही time पे जट तक ने इसने 3 पूरा किया उसने 7 पूरा कर दिया तो वो भी इसमें included हो जाएगा में more general लेके चल तो अपने को यह पता करना है अब क्या क्या माल में एक फर्मला दू जाद नहीं याद रखना है N is equal to N is equal to N is equal to तीक ना यदो याद रहेगा इना चप्टर पढा के सुगिया एक तो याद रखना हो एक तो याद रखना हो आप इसको डिफरेंशेट करना है ती के रखने में और याद माइनस लेंडा ती है तो माइनस लेंडा से मल्टिप्लाई करेंगे और फिर ये तो इतना ही रह जाएगा उसके बाद और माइनस लेंडा से मल्टिप्लाई करोगे और ये माइनस यहाँ पर भी है तो फिर आप ने ये वाला माइनस लिखो नो वाला माइनस लिखो दोना से चुटे पाजाओ तिसलिए यहाँ कुछ ने लिखाएं अड इस ये ये वाला लाद लेंडा हाँ वो एन अगया यहाँ आपको हाफ लाइफ का फ़र्मुला न याद हो तो कोई बड़ी बात नहीं है यह 0 टाइम पे लिए यह 0 टाइम पे N0 है T equal to 0 पे N0 है तो उसका आधार रह गया T time पे यह नहां एक half life गुजर गया मतलब जतना हा उसका आधार रह गया तो T equal to 0 से शुरू कर रहे है और 1 half life गुजारेंगे और इसका जो N है पहले N0 30 equal to 0 रखने से यह 1 हो गया और एक अफलाइफ गाद वो आधर रह गया नग धौ गया पहले नग था, वार एक अफलाइफ गाद इतना होना चाहिए इसको कैतर न न बास संब हो दाष न करा आपारव के वह से न न अंग थैटन मॉलएं मेर कोई वर्यूर गाशर परी के लिक्षायब अ पिफ नोल बासुन कि आशर सकर यह थे क्या है शेयर इंगा यह कि हिद्ट सbereарт तो ती हाफ पराबर क्या हो गया? LN2 दिवाइब बाइ लैम्दा कितना राम लेंगे गया? 5 सेकंड बहुत चिस यहां सब्सक्राइब क्या से तुरत है? तो अब हम इन सब्सक्राइब सकते हैं आए नीट मिज़े जो पत्चा चहिये था वो सब मिल गया मचे A1 भाई A2 निकालना है याद है मचे वट इस A1? तो आपका जो A T है या N ही ले लेता है अब आई बताओ, शुरू में न नौ है, शुरू में आट अट टी इकल टो जरो, तो, N0 है पहले का, या N1 है पहले का, Lambda 1 है उसका, तो, हमच इस अच्टिविटी, हमच इस अच्टिविटी, और दूसरे का, दूसरे का, second वाले का, डूसरे का, तो, गन न शोड़ें, N2 है, तो एफिक इस अच्टिविटी, इस अच्टिविटी, स्अच्टिह, oke, टी इपल सूछु पर ही हम लिख रहे हैं, तो जो A1 है मालज़े इसके T equal to 0 N1 radioactive थे और उसका जो लैमडा है वो लैमडा 1 था तो activity है लैमडा टाइम्स N तो क्या हो गया activity हो गई लैमडा 1 N1 तो मेरे को देखे रखा है कि लैमडा 1 N1 is equal to lambda 2 A2 N2 T equal to 0 यह T equal to 0 का मामला है ठीक है क्या क्या माना मैने at T equal to 0 the first source S1 has N1 radioactive nuclei and at T equal to 0 the second source S2 has N2 radioactive nuclei और उनके जो हाफ लाइफ है या जो लैमडा है वो different है और इसलिए लैमडा 1 पहले में लगाया लैमडा 2 बाद में लगाया लैमडा 1 N2 लैमडा 1 N2 लैमडा 1 N1 is A1 and लैमडा 2 N2 N2 is A2 and they are equal they are equal T equal to 0 पर यह equal है इसलिए बैने दोनों को ब्रावर कर दिया ठीक है अब अब तीन हाफ लाइफ गुजरे है तीन हाफ लाइफ गुजरे है शुरू में N1 थे रेडियो एक्टिव नुक्लियाई प्रावर कितने के बाद कितने बच के एक हाफ लाइफ बचने के बाद कितने बच गुजर जाए तो आप हम कहरें कि यह वाला जो है इसका हम हिसाब किताब कर रहे हैं अब इसका जो है activity कितना हो का में पता करना है तो N1 by 8 है न और टाइम्स लेंड़ा वन तो नहीं बदला लेंड़ा वन तो नहीं बदला न तो तीन हाफ लाइफ के बाद जो activity लेंड़ा एन है बात इस दिस इस इस युर एवन ये वाला एवन इस टाइम वाला एवन तो जो हमें कहां गया कि इतने हाफ लाइफ पर तीन हाफ लाइफ गुजरने के बाद उसमें इतने रेडियोक्ति निक्लियस बचे है है, लाइवन ड में वाला गया लाइवन है लाइवन गोड़ेट लाइवन गोड़ेट बाद अब इसका सुझ के बाद ऑद टो फे पर पर खैवन ट्या्ट खैना है 128 होते हैं, okay, good, and this is what? A2, A2, at a later time, the activities of S1 and L, at a later time, the activities of S1, S2 are A1 and A2, capital A1 and capital A2. वही वाले A1, A2 हैं, यह उसी time पे में लिख रहा हूं, यह 3 half life के बाद पहले का, और 7 half life के बाद दूसरे का, ठिक है? उसी कातुरेश्व निकालने को कही जा रहा था, A1 by A2, तो भाहर लगा जेते हैं, A1 by A2 is equal to lambda 1 N1 by 2 to the power 3, और उसको हमें भाग लगाना है किस से? 12 to the power 7, इस से, so lambda 2 N2 यहां, और 2 to the power 7 उपर, कात दूँ क्या? क्योंकि lambda 1 N1 और lambda 2 N2 बराबर है, क्या बचा? कितना होता है? क्योंकि फिनिश, बनाना जही आइडवांस का एक और सवाल बन गया दे, वो कितने आसानिस है, तो यह रेडियाक्टिव डिके का मामला है, और रेडियाक्टिव डिके जो होते हैं, वो होते ही क्यों है? नुकलियस के अंधर में, हमारे कुछ प्रोटोंस होते हैं और कुछ नूटोंस होते हैं, और जो प्रोटोंस का नंबर होता है, उसको हम लोग लिखते हैं, कैपिटल? जड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ कुछ प्रोटों सोते हैं, पैले होई, और कुछ नूट्रों सोते हैं, यह जो N by Z है, शुरू में देखेंगे आप जो छोटे-छोटे नूकलेस होते हैं, सबसे छोटा वला नहीं है, उसके बात से, यह बरावर होते हैं, जोतने N, उतने Z, सब्सक्राइब करते हैं, लेकिन बाद वाले जो नुकलियस हैं, उसमें न्यूट्रोन जादा होते हैं, प्रोटोन का कम होते हैं, आयरन का देखोगे, तो 56 टोटल होते हैं, होते हैं, तो क्या 235, 238 वगर टोटल होते हैं, सुरफ 92 उसमें से टोटोन से, तो कैसा नुकलियस है उसके अनुसार, एक N by Z का एक तो स्टैबिलिटी के लिए एक खास वैल्यू चाहिए अपने को, या उसके आग सपास के वैल्यू चाहिए, तो उससे अगर ज्यादा हो जाए, इन जरूरत से ज़ादा है, प्रोटोन जरूरत से कांज है, तो इनके पास एक सुविधा है, विशेश सुविधा है, तो आपको प्रुटन से अपने आपको डुना करे जिख है मुपर्शाण हो गया औरकल मुपर्शा ऑच ही तो कुछ निविगनो के ताहत, कनवर्शा की वागा अब मैंने ऑए अब सोय Deck शेत्कों प्रॉtschaftणा wraps देते हैं तो पहला नियम है कि चार्ज नहीं बदलना चाहिए यहां जिरो चार्जे तुन हो नहीं चाहिए तो प्रोटोन जोब कनवर्ट कर कर रहे हो तो एक इलेक्ट्रन का मैनिफरिंग करना बड़ेगा तो एक उलेक्ट्रन शाउठ में निकलना चाहिए और इतने से भी काम नहीं चलेगा एक और पार्टिकल चाहिए न्यूत्रीनो और ऐसा वालन लिखते लोग और ऐसा वालन रोन रोश्मिर को एलेक्रों के साथ निकलाए ना है तो इसको इलेक्राउन न्यूत्रीनो भी भी बोलते हैं और बाहर लगा देते हैं क्योंकि अगर कहीं यह जो रेशियों है उसमें जड़ जरूरत से ज़्यादा हो जाए अगर इस रेशियों के लिए जितना चाहिए उसमें उससे ज़्यादा जड़ है और एन उसनुसार कम है तो यह भी संभव है कि प्रोटोन जो है वह अपने आप न्यूट्रान में कनवर् प्रोटोन यह निकाले चार्ज ने बदलना चाहिए और दूसरे जो रूल से उनके नुसारे नूट्रीनों भी होना चाहिए और इस पर बार नहीं लगाते यह दो अलग अलग किसम के नूट्रीनों है तो यह जो एक्ट्रोन निकलता है उसको कहते हैं बीटा माइनस डिके हो गया और यह बीटा माइनस पार्टिकल है और यह जो है यह बीटा प्लस पार्टिकल भी का जाता है कब कहेंगे बीटा पार्टिकल कब कहेंगे लेक्ट्रोन लेक्ट्रोन तो मेरे तार में जो करेंट बहाते हैं वहां भी तो इलेक्ट यह तिक इस वाल को है एक उसवाले एकट्रॉन में जो मेरे करें व曲 मैं टार में से बहता है जहा जब मी में बैटर सय जोडना हूं और इस वाले एकट्रॉन में जो की बीटाईटीके इसाथ बीटाई डीकै हो six ओने से आ रहा है वो एलेक्ट्रोन और उस एलेक्ट्रोन में कोई फरक नहीं है, absolutely कोई फरक नहीं है, पक्के आइडेंटिकल, लेकिन तभी नाम अलग अलग है, नाम अलग अलग है, नुकलियस में से अभी अभी manufacturing हो करके आ रहा है, freshly prepared for you, गर्व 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 तो उसको beta particle बोलते हैं, और जमाने से exist करता चला रहा था, तो उसको electron बोलते हैं, ये नुकलियस से बाहर आ जाए, हाँ, हाँ, क्योंकि नुकलियस के अंदर में तो protons की जगए हो, और neutrons की जगए, हाँ, हाँ, नुकलियस के अंदर, और कुछ आया तो बाहर जाओ, neutrino बना बाहर जाओ, beta बना बाहर जाओ, हाँ, जी. नुकलियस के अंदर जो proton और neutron का ratio होता है, तो ये माना जाता है, मतलब अगर even-even ratio है, तो even-even numbers में, तो nucleus जाता है stability के करता है, odd-even के comparison है, हाँ, बहुत सारी चीजे है, बहुत सारी चीजे है, कौन सा stability के लिए n by z का क्या value होना चाहिए, और एक ही single value ही नहीं है, कई सारे आसपास के values पर वो stable रहता है, तो कौन सा nucleus है, उसका क्या चीजे अंदर में किस प्रकार के उसके, के inka उनके अंदर में कैसा motion उनका चल रहा है, उसमें भी 1s, 2s, 2p motor ऑगर होआ करते है, कुछ-कूच कूच उख़ा करते हैं, तो वो सब मिला करके अलग-अलग के लिए या पंट करना है तो अलग-अलग कि लिए अलग-अलग अ लिए पहरेजा, तो नोन होते हैं तो इस तैब इस थोड़ी बढ़ जाती है, बत नोट इस दो इस बत ओ सोल क्रएबिगे करने गॉंडर बगल वालन में बहुत फरक उता है। जोो सो जड़खती समय बीवाथ है। जोजड़ गॉरणियम घुर। जो है फिशन करता है। 238 को, uranium को फिशन करने के अंदर में जमाने का समय लगता है, दोनों में एवन एवन है, 238 में भी, 238 में भी, so this is not the sole criteria, but this is all different. So, when we talk about the fundamental forces in nature, so we talk about the weak force and it appears during such reactions, तो यहां पर उसका actually कैसे में होता है, क्योंकि strong nuclear force and other forces we can easily explain, but with nuclear force, बस इतना बताते हैं कि beta dk में है, कैसा है? मैं भी उते नहीं बता हूंगा, क्योंकि इस level के उपर, इस length scale के उपर, एक proton का neutron बन रहा है, इसका length scale सोचना, nucleus के अंदर में इतने सारे neutron proton है ताव उसका femtometer का length scale है, और हम उसमें से एक की बात करते हैं, इस length पे force शब्द को हम लोग इस्तेमाद ही नहीं पैकते हैं, because force कहने से F बराबर MA वाला समझ में आता है, और वहां पर ये सब F बराबर MA उनके लिए नहीं है, उनके दुनिया जो है वो अलग सी दुनिया है, बहुत चुटी दुनिया है, वो त्यारी सी दुनिया है, वो खुबसूर्त दुनिया है, वो उसके rules जो है, वो इस vocabulary से नहीं चलते है, में मिष्रली जिस प्रकार का बहाशा है जन्ने ЗапानHigh में तीसर है तरह है नहीं तुछ अलग presi आपंच 4 उसके वर्ड शकले आपset थी जिस ते महा तौनिक वर्ड नर व्हें वो interactions है और बहुत हरा उसका mathematics भी अलग है, जब उतना जितना आप कहते हो, भूम ही में, जब पुरा सीख जाएंगे उसकी भाषा, तब से उसमें कहानिया लिखेंगे, तब से उसमें हम एसे लिखेंगे, तब उसके अनुद बोईताय लिखेंगे, शास्त्र लिखेंगे, है। बढ़े लिखेंगे जेड्स में तब पाथासा, तो लिखेंगे अनुद से लिखेंगे, अनुद से में ऊकले है।